Glibs dot in में आपका स्वागत है। मैं हूं आरपी सिंह और आप देख रहे हैं National Update. सबसे बड़ी खबर आपको बता दें कि हर हर महादेव और बम बम भोले के जयकारों के बीच अमरनाथ यात्रा के लिए जम्मू कश्मीर के बालताल, नुनवान, पहलगांव आधार शिविरों से मंगलवार को श्रद्धालुओं का जत्था रवाना हो गया। जम्मू स्थित भगवती नगर आधार शिविर से महिलाओं और साधुओं समेत तीन हज़ार चार सौ नवासी श्रद्धालुओं का जत्था बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए रवाना हुआ। पिछले महीने 28 जून से शुरू हुई 60 दिनों तक चलने वाली अमरनाथ यात्रा के पांचवें दिन सोमवार को सबसे अधिक 22,500 यात्रियों ने शिवलिंग के दर्शन किए। नीति आयोग के कामकाज को लेकर आज उपाध्यक्ष ने एक बड़ा बयान दिया। राजीव कुमार का मानना है कि नीति आयोग एक थिंक टैंक नहीं बल्कि एक एक्शन टैंक है। यह नीति आयोग योजना आयोग की जगह नहीं ले सकता। तो वहीं नेपाल में फंसे मानसरोवर यात्रा पर निकले कर्नाटक की के तीर्थयात्रियों पर विदेश मंत्री सुषमा स्वराज नज़र बनाए हुए हैं। खराब मौसम और भारी बारिश के चलते नेपाल में फंसे तीर्थयात्रियों की जानकारी देते हुए विदेश मंत्री ने ट्वीट पर लिखा कि कैलाश मानसरोवर यात्रा पर 1575 तीर्थयात्रियों में से 104 को निकाल लिया गया है, जिनमें दो भारतीयों की मौत हो गई है। सिमीकोट में लगभग 525, हिलसा में 550, तिब्बत क्षेत्र में 500 अन्य भारतीय यात्री फंसे हुए हैं। दिल्ली के बुराड़ी कांड में 11 लोगों की मौत, 11 पाइप, 11 खिड़कियां, वेंटिलेशन में 11 लोहे के राड ने जांचकर्ताओं के सामने एक बड़ी समस्या खड़ी कर दी। तो वहीं पुलिस की जांच में सामने आया कि इस परिवार से मिलने के लिए गदा बाबा आया करते थे। पुलिस अब गदा बाबा को तलाश कर रही है। पुलिस अब इस 11 के तिलिस्म में गदा बाबा का कनेक्शन खंगालने में जुटी है। सोमवार को सभी शवों का पोस्टमार्टम किया किया गया। सभी पोस्ट पोस्टमार्टम में इनके फांसी पर लटकने से हुई मौत की पुष्टि हुई। वहीं दूसरी तरफ यह भी सामने आया कि परिवार के सबसे छोटे बेटे ललित के शरीर में उसके पिता की आत्मा आया करती थी और उन्हीं के कहने पर परिवार ने यह कदम उठाया होगा। भूटान के प्रधानमंत्री एच ई डासो सेरिंग टोबगे पाँच से सात जुलाई तक तीन दिवसीय यात्रा पर भारत आ रहे हैं। खबर के मुताबिक टोबैगो टोबेगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निमंत्रण पर यहां आ रहे हैं। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता की तरफ से आए बयान के मुताबिक भूटान के प्रधानमंत्री इस दौरान राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करेंगे। इसके अलावा विदेश मंत्री और अन्य मंत्रियों के साथ शेरिंग टोबे की मुलाकात तय है। दोनों देशों के बीच पहले से ही गहरी दोस्ती और गहरे संबंध रहे हैं। ऐसे में इस बैठक को लेकर भारत और भूटान के बीच आपसी विश्वास समझ और मजबूत होने के आसार हैं। सरायकेला केला झारखंड से ये खबर आई है, जिसमें प्राथमिक विद्यालय खापरसाई की एक शिक्षिका की एक की स्कूल के सामने रहने वाले एक विक्षिप्त युवक ने मंगलवार को गला रेत कर हत्या कर दी। इसके बाद करीब दो किलोमीटर तक उसके सिर को हाथों में लेकर वो घूमता रहा। वो महिला के कपड़े पहने हुए था। उसके हाथ में धारदार हथियार होने की वजह से पुलिस उसे काफ़ी देर बाद अरेस्ट कर सकी। इस घटना के बाद पूरे क्षेत्र में अफरा तफरी की स्थिति बन गई है। मृतका की शिनाख्त सुकरू हेस्सा 35 के रूप में हुई, जो आदित्यपुर की रहने वाली बताई जा रही है और वह 2016 से जॉब में थी। विक्षिप्त हरि हेम्ब्रम 45 वर्ष स्कूल आते जाते शिक्षिका को देखा करता था। मंगलवार को जब शिक्षिका स्कूल आई तो हरि हेम्ब्रम रोजाना की तरह उसे देख रहा था। कुछ देर बाद वो स्कूल गया और शिक्षिका को बाहर बुलाया। जैसे ही शिक्षिका स्कूल के बाहर आई, उसने धारदार हथियार से उसके गले पर वार किया, जिससे उसका सिर धड़ से अलग हो गया। इसके बाद वो सिर को लेकर काफ़ी देर तक घूमता रहा। बाद में पहुंची पुलिस ने उसे गिरफ्तार किया। ताज़ा अपडेट्स के लिए बने रहें ग्लिब्स डॉट इन के साथ।
For more information, log on to www.glibs.in.